हरिद्वार की गंगा आर्ती पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है इस आर्ती में ना सर्फ भारतिये बल्कि विदेशी परेटक भी बड़ी संख्या में शामिल होते हैं इस बीच बॉलिवुड की कॉंट्रोवर्सी कुईन कंगना रनौत भी गंगा आर्ती में शामिल हुई एक्टरस ने प्राचीन सद्ध पीड दक्षन काले मंदिर में पहुँच कर मा काली की फूजा अर्चुना की और उसके बाद साधो संतों का भी आशिरवाद लिया उन्होंने गंगा की स्वक्षता को लेकर और जागरुकता फैलाने को लेकर केंद्रो सरकार की तारीफ करते हुए अभार भी जताया तुमख लेकर जितना भी जागरुकता आ रही है। जाहें गंग को सफाइच से लेकर हो या हमारी संस्कृति में और हमारे धरम में गंगा जी का क्या महत्व है? इसके प्रति जाग रुपता हो। यह हर तरीके से हमारी जो करण कवर्मेंट है उन्होंने ये संभब किया है। आपको पता है कि पहले कि अगर दुर्दशा थी और जिस तरह से नदियों की जब दुर्दशा होती है, धर्म स्थानों की दुर्दशा होती है, तो मानफ्ता की कंगना ने पूजा के दौरान देश के खुशहाले की भी कामना की उन्होंने ये भी कहा कि अपने कल्यान के लिए हमें नदियों का भी कल्यान करना होगा यहां तक कि उनसे जब आगामी लोकसभा चुनाओं को लेकर सवाल किया गया तो इसका जवाब देते हुए कंगना ने कहा कि 2024 में भी वही होगा जो 2019 में हुआ था देवी गंगा जी की महत्तता है उसका हमें विचार करना चाहिए और उसको हमेशा ही ध्यान में रखते हुए गंगा जी को जो है साफ रखना चाहिए और बाकी 2024 में आपने गाओ आपने दोहजार चाहबिस को लेके काफी उच्छता है और आइटिंक वही होगा जो 2019 में हुआ था परदान मंत्री जी है और ग्रिय मंत्री जी है वो बड़े-बड़े दिगज है जो कि सब सलमान जी को security मिली हुई है तो definitely इस बात को लेके काफी आश्वासन में है कि उनका भी अच्छे से जिस तरह से ख्याल रखा जा रहा है मुझे भी जब धमकी मिली तो मुझे भी security मिली थी तो जब मैंने कहा देश अच्छे हाथों में है तो हम क्यों चिंता करें हमारे चिंता करने लाइक कोई बात नहीं है ताइम्स नौन भारत डिजिटल के रिपोर्ट